Hi guys, welcome. This is your Sameer Kohli sir with another day. Day 39 आपको दिख रहा होगा। Day 39 of 365 days of mathematics for class 9th. Daily चार चार पाँच पाँच क्वेश्चंस करते चलो और मैथ्स में नंबर बढ़ाते चलो। jupiterflix.com पे जाओ, वहाँ पे 9 से लेके 12 तक का काफी अच्छा स्टडी मटेरियल है, फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। डाउनलोड करो और अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ाओ। तुम्हें पढ़ने से और बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। इस पूरे पेज में पाँच क्वेश्चंस हैं, देयर आर फाइव क्वेश्चंस। ये पाँच के पाँच क्वेश्चंस एक बार खुद से ट्राई करो and I will explain you. Thank you. Question number one देखिए जरा ध्यान से। क्वेश्चन नंबर वन बोल रहा है कि एक स्ट्रेट लाइन दे रखी है, सिंपल सी बात है, ए ओ बी और एक एंगल दे रखा है थ्री एक्स प्लस फाइव, एक एंगल दे रखा है two x minus twenty five, twenty five. वो कह रहा है what is the value of x that will make A O B a straight line. For A O B to be a straight line, ध्यान दीजिएगा, अच्छा आंसर लिखो ना, angle A O C plus angle C O B is equal to one eighty degree. They have to form linear pair angles. ध्यान देके चलना और कुछ भी नहीं है, सॉल्व करो। तो अब एंगल ए ओ सी को डालो बेटा, ए ओ सी की वैल्यू है three x plus five plus C O B की वैल्यू आ रही है two x minus twenty five. Question copy करते हुए गलती मत कर देना, मुझसे बहुत होती थी। Three x plus two x is five x, five में से ट्वेंटी फाइव जाएगा minus twenty is equals to one eighty, five x is equals to one eighty plus twenty, five x is equals to दो सौ, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी दो सौ अपॉन पाँच, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी फोर्टी डिग्री। एक्स को फोर्टी डिग्री होना पड़ेगा अगर आपको इसको एक स्ट्रेट लाइन बनाना है तो, ध्यान दे लेना। अगला क्वेश्चन बहुत प्यारा क्वेश्चन है, अगर आपको ये आता है तो आप बहुत अच्छे हो, अगर आपको ये आता है तो आपकी पोजीशन बहुत बहुत अच्छी है, ध्यान देना। वो कह रहे थे sum of interior angles of a pentagon. एक करेंगे देसी तरीके से कि हमें नहीं आता, तो देसी तरीका ये होगा, पेंटागन वो होता है जिसमें पाँच साइड्स होती हैं, जरूरी नहीं है कि पाँचों साइड इक्वल हो, पाँचों साइड अनइक्वल है। रेगुलर पेंटागन में पाँचों साइड इक्वल होती हैं। नॉर्मल पेंटागन की बात हो रही है, इसके इंटीरियर एंगल्स का सम पूछ रहा है वो, सारे एंगल्स का सम, कोई भी एक एंगल नहीं पूछ रहा, वो पूछ रहा है सारे एंगल्स का सम। नहीं आता तो बच्चा कहेगा सर इसको नहीं आता तो क्या करूँ, मैंने कहा नहीं आता तो मस्ती करना, क्या टेंशन लेनी, फिगर बना ले। बच्चे ने कहा ये क्या किया आपने, मैंने कहा ये देख, ये बन गया एक ट्रायंगल, ट्रायंगल के तीनों एंगल्स का सम होता है वन एट्टी।
और ये बन गया क्वाड्रिलेटरल। ट्रायंगल और क्वाड्रिलेटरल को जमा करो तो बन रहा है पूरा पेंटागन। अगर इनको प्लस कर दें तो आप खुद देख सकते हो मेरे बच्चों, ये एंगल आ गया, ये एंगल आ गया, ये एंगल आ गया, ये एंगल आ गया, ये एंगल आ गया। 180 ट्रायंगल का, 360 क्वाड्रिलेटरल का, 540 डिग्री इज द आंसर उन बच्चों के लिए जिनको इसका फॉर्मूला नहीं आता। बट जिनको इसका फॉर्मूला आता है, मैं बता दूं, sum of interior angles of polygon बराबर होता है मेरे बच्चों n minus two into one eighty. Pentagon के अंदर पाँच साइड्स होती हैं, पेंटा का मतलब यह पाँच, पेंटागन। तो क्लास बोलेगी five minus two into one eighty, class बोलेगी three into one eighty, that gives you 540 degree. ये इसको करने का प्रोफेशनल तरीका है, और जो ऊपर वाला तरीका कराया वो एक स्ट्रीट स्मार्ट तरीका है। चाहो तो ये भी ज्वाइन कर देते, 180 इसका, 180 इसका और 180 इसका, तीनों का जब सम करेंगे तो 540 डिग्री आ जाएगा। ये कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है, आराम से समझते हुए चलो। Now let's move on to question number 3। Question number 3 मैंने ऑलरेडी करा दिया। वो कह रहा है define a polygon, define a regular polygon. सबसे पहले polygon, what is a polygon? मैंने बोला एक ट्रायंगल इज अ पॉलीगन, मैंने बोला क्वाड्रिलेटरल इज अ पॉलीगन, मैंने बोला angle is not a polygon, 3 4 5, pentagon is a polygon. तो व्हाट इज अ पॉलीगन? ध्यान दीजिएगा, any closed figure is called a polygon और and it requires, it requires a minimum, minimum of 3 sides to make a polygon. अगर आप लोग साथ हो तो इस पॉलीगन में n is equals to 3 है, इसमें number of sides is equals to 4 है, इसमें number of sides is equals to 5 है, इसमें number of sides is equals to 2 है, तो क्लोज्ड फिगर नहीं बन रही, इसलिए पॉलीगन नहीं है। किसी भी क्लोज्ड फिगर को पॉलीगन बोला जाता है, किसी भी क्लोज्ड फिगर को वी कॉल पॉलीगन। इसी पॉलीगन में अगर plus if all sides of polygon, polygon are equal, then it is called, अगर आप साथ हो, then it is called a रेगुलर पॉलीगन, ये याद रख लेना। जैसे कि इस केस में कोई भी साइड इक्वल नहीं है, इस केस में कोई भी साइड इक्वल नहीं है। इस सिंबल का बड़ा महत्व होता है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, कोई भी साइड इक्वल नहीं है। मगर अगर गलती से साइड्स इक्वल आ जाएँ, ट्रायंगल की तीनों साइड्स इक्वल आ जाएँ, क्वाड्रिलेटरल की चारों साइड्स इक्वल आ जाएँ, आपस में इक्वल आ जाएँ, रोम्बस होता है, रोम्बस की भी चारों साइड्स इक्वल होती हैं, तो उसको बोलते हैं रेगुलर पॉलीगन। पॉलीगन और रेगुलर पॉलीगन में मैंने कोशिश करी है आपको डिफरेंस कराने की, आई होप कि मैं आपको समझा भी पाया हूँ। ये था क्वेश्चन नंबर तीन। तीन के बाद आता है क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार कई बार कर चुके हैं हम, fourth root of eighty one, but exam में बहुत पूछा जाता है। Eight time cube root of दो सौ सोलह plus fifteen times fifth root of thirty two plus under root में टू ट्वेंटी फाइव। ध्यान दीजिएगा, फोर्थ रूट ऑफ एट्टी वन, एट्टी one के जिसको लगता नहीं आता ऐसे पेयर बनाओ। थ्री के टेबल में ट्वेंटी सेवन जा, थ्री के टेबल में नाइन जा, थ्री के टेबल में थ्री जा, थ्री के टेबल में वन जा। तो एक, दो, तीन और चार minus eight times cube root of दो सौ सोलह। जो मैं पहली क्लास लेता हूँ उसमें बोलता हूँ कि नंबर के क्यूब स्क्वायर्स याद रख के चलो, बोलता हूँ, बट अगर नहीं याद हो तो ऐसे फैक्टर्स बना के चलो। दो करोगे तो एक सौ आठ, दो करोगे तो फिफ्टी फोर, दो करोगे तो सत्ताईस, और सत्ताईस को तो यहाँ से उठा लोगे। अगर सात हो तो थ्री के टेबल में नाइन जा, थ्री के टेबल में थ्री जा, थ्री के टेबल में वन जा। तो ये हो गया एक, दो, तीन बार दो और तीन बार तीन। अगर आप सात हो तो ये हमारा बन गया plus fifteenth root of thirty two, fifth root of five into five, fifteen into fifth root. मेरे से लिखने में थोड़ी गलती हुई है। Fifteen into fifth root of thirty two करेंगे, टू के टेबल में सिक्सटीन, टू के टेबल में एट, टू के टेबल में फोर, टू के टेबल में टू, टू के टेबल में वन। एक, दो, तीन, चार, पाँच। वो अच्छा बच्चा जो ऑब्जर्वर अच्छा हो वो कहेगा भाई जहाँ पर फोर्थ रूट है वहाँ चार वाले, चार का ही पेयर आया है, जहाँ क्यूब रूट है वहाँ पर तीन का पेयर आया है, जहाँ पर फिफ्थ रूट है वहाँ पाँच का पेयर आ रहा है, पूरे पूरे कंप्लीट पेयर आ रहे हैं। Plus under root two twenty five, अगर आप ध्यान दो तो फिफ्टीन का स्क्वायर होता है, फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन होता है। नहीं ध्यान दो तो बच्चों वाले तरीके से आओ, थ्री के टेबल में सेवेंटी फाइव जा, थ्री के टेबल में ट्वेंटी फाइव जा, फाइव के टेबल में फाइव जा, फाइव के टेबल में वन जा। आप चाहो तो जैसे लिख सकते हो फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन। अगर क्लास सात है तो यहाँ पे थ्री का pair three minus eight into cube root में एक टू बार इंटू एक थ्री बार प्लस फिफ्टीन इंटू टू प्लस फिफ्टीन का पेयर बाहर फिफ्टीन। करते हुए कैलकुलेशन मिस्टेक करी तो नुकसान हो जाएगा। थ्री अगर बच्चा देखे थ्री प्लस फिफ्टीन को ऐड करे बॉडमास के हिसाब से, एटीन माइनस एट टू ज़ा सिक्सटीन, थ्री ज़ा फोर्टी एट प्लस थर्टी, बॉडमास कहता है पहले प्लस करो, forty eight minus forty eight is equals to zero. आराम से माता रानी का नाम लो और क्वेश्चन को करते चलो। In the next day I will see you with day forty of this practice assignment. Thank you.